नमस्कार भारत के पहले मोबाइल न्यूस चानल मेट्टो टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ अनामिका इस खास न्यूस बुलिटन में खबरों का सलसला शुरू करने से पहले एक नज़र डालते हैं आज की हेडलाइन्स पर बी-एस-पी सप्रीमो मायावती का गोरक्षकों के मामले में पी-ए मोधी पर निशाना कहां पेछले दो साल से मुस्लिमों और दलतों को बनाया जा रहा निशाना पी-एम सो रहे कुमकरण की नील इलाबाद के एक स्कूल में राश्ट्रगान पर पाबंदी लगाने वाला मैनेजर गिरिफतार देजरो का मामना दर्ज स्कूल को भी किया सील रशासन ने कड़ी कारवाई के दिये संकेर जमुकश्मीर के कुपवाड़ा जुले में नियंतरन रेखा के पास आतंकियों से मुतभेर बी-एस-फ के दो जवान चाहिद एक आतंगवादी धेर गुसपेट की कोशिश हुई नाकाम हिजबुल मजाहिदिन के चीफ सेयद सलाओदिन को मिला कराला जवाब केंद्रमंत रिवेंक एन आईडू ने किया पलटवार कहा सलाओदिन को कश्मीर पर बोलने का हक किस ने दिया और रियो ऑलम्पिक में भारत को मिली मिली जुली सौगार दीपा करमाकर ने वोल्ट के फाइनल में प्रवेश का रचा इतिहास महिला तीन अंदाजी टीम की खत्म हुई चुनोती उत्तर प्रदेश विधान सभा चुनावों में आगास के तौर पर राखुल गांधी और सोनिया गांधी के सफल चुनावी कारिक्रमों से उत्साहित कॉंग्रेस ने अलान किया यूपी में वो किसी के साथ चुनावी गटबंधन नहीं करेगी इस बात का एलान यूपी में कॉंग्रेस की मुख्यमंत्री उमीदवार श्रीला दिक्षित ने लखनों में प्रेस कॉंफरेंस किया श्रीला दिक्षित से जब नितिश कुमार की पार्टी जेटिव और बीसपी से चुनावी गटबंधन के बारे में पूछा गया श्रीला दिक्षित ने साफ कहा कि किसी पार्टी से कोई गटबंधन नहीं होगा कॉंग्रेस अपने बूते खड़ी होगी और लड़ेगी शीला ने कहा कि पार्टी अपने उमिद्वारों के नाम का एलान भी जल्द करेगी लेकिन कब करेगी इसका फैसला पार्टी करेगी भरपाई का प्रावधार नहीं था उन्होंने बताया निर्मान उत्पादन में लगे राज्यों को राजस्वग हाटे की चिंता थी GST काउंसल के स्वरूप पर भी विवाद था पूर्व BSP नेदा स्वामी प्रसाद मौरिया आज अमिच शा की मौजूदिगी में भारती जनता पार्टी में शपत लेक अश्रा मिल हो गए 22 जून को मायावती पर टिकट बेचने का आरोप लगाते हुई मौरिया ने BSP से इस्तिफ़ा दे दिया था इस्तिफ़ा के बाद मायावती ने मौरिया के आरोपों का जवाब देते उन्हें पार्टी से निश्कासित कर दिया था पिछले डेड महीने में UP BJP के प्रभारी ओम प्रकाश माथुर ने स्वामी प्रसाद मौरिया की दो बार BJP अध्यक्ष अमिच शा से मुलाकात कराई थी मौरिया बीजेपी में आए इसका पूरा ताना बना ओम माथुर ने बना है ओमाथुर अच्छे से जानते हैं कि UP BJP के अध्यक्ष केश्व प्रसाद मौरिया बिलकुल नहीं चाते थे कि स्वामी प्रसाद मौरिया बीजेपी में शामिल हो आतंकी संगटन हिजबल मुजाहिदिन के चीफ सेयद सलावदिन ने कहा कि कश्मीर के मुद्दे पर भारत पाकिस्तान में परमानू युद्ध हो सकता है सलाओदिन ने भारत को ये धमकी काराची में जमात ए इसलामी नेताओं की कश्मीर मुद्दे पर हुई जॉइंट न्यूस कॉंटरिंस के दौरां दी केंद्रमंत रिवेंक एनाइडू ने सलाओदिन की धमकी पर कहा वो है कौन और उसे कश्मीर पर बोलने का हक किस ने दिया उन्होंने कहा कि धमकी से कुछ नहीं होगा ऐसे लोग सिर्फ पब्लिसिटी के लिए इस तरह की बाते करते हैं हिजबुल चीफ ने कहा कि मैं भारत पाकिस्तान के वी चोथे युद की भविश्यवानी भी कर सकता हूँ क्योंकि कश्मीरी किसी भी स्थिती में समझोता करने के मूट में नहीं है जमुकश्मीर में ज्वारी तनाव को देखते हुए आज लगातार 31 वे दिन कई इलाकों में कर्फियू और प्रतिबंध जारी है जिसके कारण जन जीवन प्रभावित है पुलिस सूत्रों के मताबिक अनंतनाग, कुलगाम, शोपिया और पुलवामा में कर्फियू है जब कि श्वीनगर, सुपोर, बारामुला, हंदवाडा और कुपवाडा में प्रतिबंध चारी है यहाँ पिछले माँ भड की हिंसा के वाद से पहली बार जिला प्रशासन के कई वरिष्ट अधिकारियों ने कहा है कि वे मीडिया से बात करने के लिए अधिकरत नहीं है अलगाबादियों निश्वीनगर में सिविल सेकेटरिय और अन्य प्रशासनिक कारलेक तक लोगों से सडक मार्क बाधित करने को कहा है शेक्षनिक संस्थान, कारुबारी प्रतिश्थान और सार्वजनिक परिवहन भी पिछले एक माँ से अधिक समय से बंद है अलगाबादी नेताओं को एतियात के तोर पर हिरासत में रखा गया है जमुकश्मीर के कुपवाड़ा जिले में नियंतरन रेखा के पास आतंकियों और सीमा सुरक्षा बल के जवानों के बीच मुटभेर की खबर आई है बताया जा रहा है कि आज हुई इस मुटभेर में B.S.F. के दो जवान फ्रहीत हो गए हैं जबकि एक आतंकी को भीमार गिराया गया है कुपवाड़ा के लिए अतिरिक्थ सुरक्षा बलो को रवाना कर दिया गया है हलाकि ये अब तक साफ नहीं हुआ है कि ये मुटभेर घूस पेट की कोशिश के दोरान हुई या फिर आतंकी इलाके में पहले ही से मौजूद थे जानकारी मिली है कि जमु कश्मीर के कुपाड़ा जिले के माच्छिल सेक्टर में इनकाउंटर अब भी जारी है पाकिस्तानी खुवे एजनसी आईस आई अंतराश्ट्रियस सीमा और लोसी के जरिये बड़े पैमाने पर घूस पेट कराने की कोशिश में है भारतिय सुरक्षा एजनसीों ने आतंकियों के घूस पेट करने की आठ जगाओं और आतंकियों के मुवमेंट का पता लगाया है लशकर कमांडर, शहबाज, उर्फ, लतीफ अपने साथ-साथ आतंकियों के ग्रुप में तंगधार सेक्टर में घूस पेट की कोशिश में है हिजबल मुजाहिदन के आठ आतंकियों का ग्रुप उरी सेक्टर में घूस पेट की कोशिश में है जेश के पांच से छे आतंकियों का एक ग्रूप बिमला पोस्ट के नजदीग घूस पेट करने की कुशिश में है सुरक्षा एजिंसियों ने इसके साथ हिलशकर जेश और हिजबुल के आतंकियों की बादशीत को इंटरसेप्ट किया है कश्मीर में बड़े आतंकी हमले की प्लानिंग का खुलासा इस इंटरसेप्ट बादशीत से हुआ है इसमें आतंकी कोड के जरिये बात करने सुनने गए है पाकिस्तान के बलुचुस्तान प्रांद के क्वेटा में एक सरकारी अस्पताल में धमाका हुआ है आज सुभ़ हुए इस बम धमाके में अब तक 30 लोगों के मारे जाने की खबर है वही बलुचुस्तान के मुख्य मंतरी ने हमले के लिए भारत को जिम्यदा ठहराया है पाकिस्तान के जियो टीवी के अनुसार बलुस्तान के मुख्य मंत्री सनाउलला जहरी ने आज भारत पर आरोप लगाते हुए कहा कि क्वेटा हमले के पीछे भारती अपूफे एजनसी रौका हाथ है शुरुवाती जानकारी के मताबिक एक आत्म घाटी हमला बताया जा रहा है क्वेटा में एक वरिष्ट वकील की हत्या के बाद हुए इस ब्लास्ट में घायल होने वाले अदिकतर वकील ही बताया जा रही है घायलों की संख्या तीज बताया जा रही है अब तक किसी भी आतंग की संगठन ने इस हमले की जम्मदारी नहीं ली है इलाबाद की एक स्कूल में राश्ट्रगान गाने पर पाबंदी लगाने वाले स्कूल पर प्रशासन ने कड़ी कारवाई की है पुलिस ने देश्ट्रो का मुकदम दर्ज कर स्कूल प्रबंधक को गिरफतार कर लिया है इससे पहले स्कूल की प्रिंसिपल सहित आठ टीचर्स ने स्कूल में राश्ट्रगान गाने की पाबंदी लगा देने पर इस्तिफा दे दिया था इस्तिफा देने वाले टीचर्स का कहना है कि राश्ट्रगान गान सम्विधान की ओर से दिया गया मूल अधिकार है स्कूल प्रबंधन ने जब इसे गाने पर इतराज जताया तो उन सब को इस्तिफा देने पर मजबूर होना पड़ा प्रशासन ने जाज कराई तो पता चला कि ये स्कूल बिना मानने तके ही चल रहा है प्रशासन ने स्कूल को सील कर दिया है स्कूल प्रबंधन ने बताया कि राश्ट्रगान में भारत भागया विधाता के भारत शब्द से उन्हें एतराज है राश्ट्रगान से भारत शब्द नहीं हटाया जाएगा तो वे स्कूल में राश्ट्रगान गाने नहीं देंगे बीजेपी के लिए मुस्लिम समुदाएं के लोगों को अपने सास जोना हमेशा से टेड़ी खीर साबित हुआ है लेकिन अब बीजेपी की नाजर अलप संख्यक वोटो को लुभाने में लग गई है पार्टी नेता खुद को मुस्लिम और इसाई समुदाएं को अपने साथ जोने की कवायत शुरू करने जा रहे हैं इसके लिए बीजेपी अलप संख्यक सम्मेलन आयोजित करने जा रही है जिसमें खासतोर पर मुस्लिम और इसाई समुदाएं के युवाओं के विचारों उनकी समस्या सरकार की नीतियों पर उनकी राय लेगी इन युवाओं के सामने आने वाली समस्याओं को कैसे दूर किया जाए इसी एजेंड़ा पर वीजेपी काम करेगी यही नहीं वीजे पी इन युवाओं की राय भी लेगी इस सम्मेलन को वीजेपी अगस्त के अंतिम सब्टा में आयोजित करेगी भारतिय रिजर्व बैंक के एक नए गवनर को लेकर ताजा अटकले सामने आई है शुकरवार को रिजर्व बैंक के पूर्व दीप्टी गवनर सुबीर गोकर्ण ने गवनर रगुराम राजन से मुलाकात की थी इसी हफ़ते गोकर्ण ने आर्थिक मामलों के सचीफ शक्तिकांत दास से भी मुलाकात की थी सूतरों के मताबिक केंद सरकार ने अब तक ये साफ नहीं किया है कि वे नए गवनर के नाम का एलान कब करेगी हलाकि ऐसी संभावना जोताई जा रही है कि इस अफ़ते के अंद तक नए गवनर के नाम की घोशना हो जाएगी पहले आर्बी आई के गवनर के पद के लिए जिन लोगों के नाम की चर्चा थी उन्हें मुख्य आर्थिक सलाकार अर्विंद सुब्रमानियम, विश्व बैंक के पूर्व मुख्या अर्थिशास्त्री कोशिक बसू, नीती आयोग के उपाध्याक्ष अर्विंद पंगडिया आर्बी आई के पूर्व दीप्टी गवनर राकेश मोहन और भारतिय स्टेट बैंक के चेर्रमेन अरुंदती भटाचारे का नाम शामिल था इस न्यूस बोलिटन में फिलहाल अतना ही, ताज़त अरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रही मैटो टीवी से, नमस्कार